NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT.
पिता छोड़ सकता है, लेकिन बेटे नहीं छोड़ेंगे मोबाइल को। ऐसा सिचुएशन है और आप उसके हाथ का मोबाइल नहीं छुड़ा सकते और वो आप निकाल भी नहीं सकते, तो ऐसे समय मोबाइल का उपयोग किस चीज के लिए करना चाहिए, उसके लिए आप काम करेंगे। हमें ऐसा लगता है कि उच्चतम क्लास के विद्यार्थी है और उनके हाथ में मोबाइल दिया तो क्या होगा। वीजेएनटी स्कूल के छात्रों के बारे में हमें ऐसा लगता है कि हॉस्टल के स्टूडेंट्स है, उनके हाथ में मोबाइल देना अच्छा नहीं होगा, उन्हें मोबाइल मिलने ही वाला है, तुम्हारा नहीं तो घर पर किसी और का, और वो देखने ही वाले हैं और उन्हें जो देखना है वही वो देखेंगे। तुम्हें जो लगता है देखना नहीं चाहिए वो भी वो देखेंगे। आपके हाथ में कुछ नहीं, आपके हाथ में सिर्फ इतना है कि आप इन्हें सही दिशा दिखाएं। अगर उन्होंने पूछा सोक्रेटिस कौन था, हमारे जमाने में अगर हमें सोक्रेटिस के बारे में पता करना था तो हमें किताबें ढूंढनी पड़ती थी। अगर किताब में नहीं मिला तो बात खत्म। पर अब किताब ढूंढने की जरूरत नहीं, गूगल सर्च करते ही सब कुछ उपलब्ध है। हमारे छात्रों को ये सारी सुविधाएं उपलब्ध है। पहले हमें हार्ड कॉपी चाहिए थी, अब जरूरत नहीं। इन सारी चीजों का उपयोग छात्रों को करने आना चाहिए। स्वयं अध्ययन से सीखने का मतलब सिर्फ पाठ्य पुस्तक के पीडीएफ्स मोबाइल में डालकर छात्रों के हाथ में देना ये मूर्खता है। और मैं इतने आत्मविश्वास से इसलिए बोलता हूँ क्योंकि वो अधिकार है। आपने क्या दिया? टैब में पीडीएफ डाउनलोड करके दिया, उसके हाथ में हार्ड कॉपी है तो उसे मोबाइल में पढ़कर क्या फायदा। इसका मतलब यह है कि विद्यार्थी जब तंत्रज्ञान का उपयोग कर रहे हैं, वहां पर इंटरनेट ऑलरेडी है, उन्हें गूगल सर्च, यूट्यूब सर्च करने आता है। यूट्यूब पर सारी भाषाएं और जो चाहिए वो टॉपिक के वीडियोस देखने मिल जाते हैं। आप कोई कंसेप्ट सिखा रहे हो और छात्रों को लगा कि वही कॉन्सेप्ट यूट्यूब पर सर्च करने से अलग-अलग तरीके से अलग-अलग लोगों ने कैसे समझा है वो भी देख सकते हैं और छात्र खुद कैसे सीखे वो भी पता चलेगा। ये सारी चीजें संभव है जब हम छात्रों के शिक्षण में तंत्रज्ञान का उपयोग करेंगे। अभी हम सीखने के लिए तंत्रज्ञान का उपयोग कर रहे हैं, वो भी मर्यादित रूप में। दोस्तों, अगर हम टैब छात्रों को देते हैं या फिर खुद का मोबाइल उन्हें देते हैं, नेटवर्क नहीं होगा तब भी संभव है। आप किसी जगह पर नौकरी पर हो, क्या तुम्हारे पास मोबाइल नहीं है? जहां नेटवर्क नहीं वहां पर आपने कोई जुगाड़ किया है क्या? आपने क्या किया है? अगर स्कूल में नेटवर्क नहीं आ रहा तो जहां नेटवर्क आ रहा ऐसी जगह पर जाइए और वहां से जो चाहिए वो डाउनलोड करके फिर छात्रों को दिखाइए। अगर सबके पास तंत्रज्ञान है तभी भी ये करना मुमकिन है। अगर कुछ छात्रों के पास तंत्रज्ञान है तो उन्हें चैलेंज दीजिए, वे तंत्रज्ञान की मदद से सीखे। उनके साथ में किसी को पीयर या ग्रुप में बिठा देना। आपने जो सीखा है वो सबको सिखाना है। एक ही तंत्रज्ञान का उपयोग सबके लिए कर सकते हैं। हमारे दिमाग में जो रूढ़ियां बैठी हुई है उसे पहले दूर करना होगा।
तंत्रज्ञान शाप या वरदान, इस पर बहुत चर्चा हो चुकी है। उसे वरदान करने की क्षमता हम में होनी चाहिए, फिर वो शाप नहीं होगा। हम चिल्लाते रहेंगे, फिर वो शाप ही सिद्ध होगा। आप तंत्रज्ञान को रोक नहीं सकते हो, उसका इस्तेमाल करना होगा। जितनी जल्दी आप उसका इस्तेमाल योग्य तरीके से करेंगे, उतना फायदा छात्रों को होगा। वो फायदा सामने रखकर, उसकी जरूरतें सामने रखे, ये ध्यान में रखकर हमें काम करना होगा। सिखाने के लिए तंत्रज्ञान का उपयोग नहीं करना, बच्चों के पढ़ने के लिए तंत्रज्ञान का उपयोग करना है। मैं तुम्हें कई घटनाएं बता सकता हूँ जहां छात्र तंत्रज्ञान के माध्यम से सीखे हैं। तंत्रज्ञान के बारे में मुझे और एक चीज आपको बतानी है, फिर हम इस वीडियो में रुकेंगे। पहले शिक्षण में एक कहावत होती थी, या हमने उसे सीख रखा था, बावड़ी में नहीं तो बाल्टी में कहाँ से आएगा। इसका मतलब अगर बावड़ी में पानी होगा तो ही बाल्टी में आएगा। और यही शिक्षण व्यवस्था में लागू है कि अगर शिक्षक को आएगा तो ही छात्र को आएगा।